आपको एसे दुरलब मंत्र जो के आपके जीवन में जितना भी इमोशनल पेन हो कष्ट हो वो दूर करेंगे तो चलिए जाएं पहला ऐसा दुरलब मंत्र क्या है श्री करीशन का यह ऐसा मंत्र है जो कि परेंशन यानि कि विհह की पेन को दूर करता है यह मंत्र क्या है चलिए जानते है ओम विरहनाल संताप्त भक्त चित्तोद्या नमहा जब आपका रिलेशंशिप यदि किसी से खतम हो रहा है यह वो आपसे दूर हो जाते हैं या आपके कोई प्रियव जन है किसी कारणवाश आपसे दूर हो जाते हैं तो कई बार बहुत अंदर से कष्ट रह जाता है इस मंत कि शारीरिक कष्ट है मानसिक पीड़ा है वो दूर होती है चलिए जानते हैं दूसरा दूरलब मंत्र क्या है कई लोगों को शारीरिक उर्जा नहीं रहती यानि कि फिजिकल स्ट्रेंथ में बहुत कमी रहती है कमजोर महसूस करते हैं अचानक जाएंगे घबराहट स्ट्रे व्लत बहुत ज्यादा हो जाता है तो ऐसे में क्या करा जाएं हो एक ऐसा ही दूरलब मंत्र है यह मंत्र है ओम उर्जित आए नमसर में एक शब्द है ओर्जा जिसका मतलब है शक्ति श्रीविष्णु ही धर्ती पे सारी इस चीजों का नियंतरण करते हैं, चलाते हैं, इस संसार के सारी चीजों में शक्ति प्रदान करते हैं, एक अलग नवीनता लेकर आते हैं, तो इस मंत्र का ध्यान करते हैं, आप श्री विश्नु का ध्यान करें, जो की सिंबॉलिक है स्ट्रेंथ के, शक्ति के, एनरजी के, औ बहुत जादा किसी भी व्यक्ति विशेश से अटाच हो गए हैं और आपको खष्ट हो रहा है उस अटाच्मेंट का तो उससे कैसे दूर हुआ जाए यह मंत्र क्या है चलिए जानते हैं यह मंत्र जो है वो अटाच्मेंट को दूर करता है अटाच्मेंट दोनों तरीकी की होती है एक पॉजिटिव होती है और कई बार उसका नेगिटिव प्रभाव भी पड़ता है हेल्थी अटाच्मेंट तो बहुत अच्छी होती है और हर विक्ति को होना ही चाहिए लेकिन आइड एफेक्स आपको बहुत होने लगें आपकी मानसे क्षमता कम करें तो ऐसे में इस मंत्र का जब करें श्री गणेश का यह दूरलब मंत्र है जो कि अटाच्मेंट जो पुरानी अटाच्मेंट चली आ रही है उसको भी दूर करता है और किसी भी व्यक्ति विशेश से आपको addiction हो गई उसके साथ की आदत पढ़ गए है लेकिन किसी कारणवश आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे दूर हुआ जाए वो आपके लिए हानी कारक है तो इस मंत्र का जब करें और आप देखेंगे कि आपके मन्त में बहुत ही आराम मिलेगा चलिए जानते हैं शिवजी का एक ऐसा दुरलब मंत्र जिससे की जीवन में खुशियां भरी रहती है ये मंत्र का जीवन में एक अलगी उत्साह लेकर आता है हर्ष लेकर आता है उल्लास लेकर आता है ये मंत्र क्या है चलिए जानते हैं ओम महा हरशाय नमहा शिव जी को माना जाते है creator, हर emotion का, हर feeling का और हर एक ऐसे experience का यह मंत्र जितनी भी negativity है आपके जीवन में, जितनी भी नकारात्मक विचार है आपके जीवन में उनको दूर करता है, खुशियां प्रधान करता है यह मंत्र में महाहरश, यानि कि बहुत जादा खुशियां भरीवी है इस मंत्र को आप ध्यान करते समय, शिव जी से यह प्रार्थना करें कि आपके जीवन में बहुत खुशियां लेकर आए ऐसे ही खास बातें लेकर आउंगी मैं शुत दिवेदे एस्टो तक में तंत्र मत्र विज्यान में नमस्कार